हेलो दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो आप इस टीवी का प्रॉब्लम देखिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। ये एक टेक्नीशियन के पास से हमारे पास है टीवी आया है, जिसके अंदर प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इसका जो पावर सप्लाई सेक्शन है, ये वाली सेक्शन बहुत ही ज़्यादा हीट हो जाता है और उसके बाद 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट या आधा घंटा चलने के बाद अपने आप बंद हो जाती है। उसके बाद उसको फिर से दोबारा चालू करने होते हैं। पहला प्रॉब्लम ये इसके अंदर आती है। उसके बाद कभी-कभी बैकलाइट नहीं जलती है लेकिन साउंड आती है। ऐसा प्रॉब्लम हमें इस टीवी के अंदर देखने को मिलता है। अभी मैं चालू करके देखता हूँ कि अभी हमारे पास अभी टीवी जो आया है इस किस कंडीशन में है। मैं आप लोगों को दो प्रॉब्लम बताया हूँ। ये दो प्रॉब्लम हमें बताया एक टेक्नीशियन है, जिन टेक्नीशियन ने मेरे पास ये वाले टीवी को लेकर आया है। अभी मैं इसको चालू करता हूँ। मैंने इसके अंदर लाइन दिया और लाइन देने के बाद मैं इसको चालू करता हूँ। ये देखिए इंडिकेटर अभी रेड जल रहा है। मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और रिलीज करने के बाद ये स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और बैकलाइट अभी देखिए फुल ब्राइटनेस में जल रहा है, लेकिन ये ब्राइटनेस ज़्यादा दिन तक नहीं चल रहा है। लगभग 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट ऐसे तरीके से चलता है, फिर अपने आप बंद हो जा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कैसे करेंगे? और एक प्रॉब्लम इसके अंदर बताया कि यहाँ पे ये जो चॉपर ट्रांसफार्मर लगाया है, ये चॉपर ट्रांसफार्मर बहुत ही ज़्यादा हीट हो जा रहा है, तो इसके कारण इसके अंदर ऑटो ऑन ऑफ का ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कैसे करेंगे? देखिए दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपके पास या हमारे पास दो रास्ता होता है। पहला रास्ता कि इसका बैकलाइट को चेंज करके देखना और बैकलाइट को टेस्ट करके देखना। ये होता है पहला रास्ता कि बैकलाइट को जब जब हम बैकलाइट टेस्टर के जरिए चेक करेंगे तभी हमें पता चल जाएगा कि बैकलाइट के अंदर प्रॉब्लम है या किसी दूसरे जगह पे हमें प्रॉब्लम है। दूसरा रास्ता ये होता है कि अगर आपने मान लीजिए कि बैकलाइट आपने नया लगा दिया, चेंज कर दिया, नया लगा दिया बैकलाइट, फिर भी आपके यही प्रॉब्लम दोबारा से आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा हीट होने का ये प्रॉब्लम। तब हमें क्या करना है कि इसके अंदर एक P W M I C लगा हुआ है सिक्स पिन का, बहुत ही छोटा सा। उस P W M I C को हमें चेंज करके नया वाला P W M I C को लगाना पड़ेगा। उसके साथ ही साथ यहाँ पे एक एक कॉयल लगा हुआ है, फिल्टर कॉयल, जो कि हमारा जो एसी सिग्नल आती है, एसी सिग्नल आने के बाद ये वाली फिल्टर करती है, तो इस फिल्टर कॉयल को भी हमें चेंज करना होगा। ये दो प्रोसेस जो है, यही दो प्रोसेस को हम लोग फॉलो करता हूँ। अगर इस प्रकार से कोई भी टीवी हमारे पास फॉल्ट लेकर आते हैं तो। मैंने कुछ दिन पहले एक 24 इंच टीवी के बारे में बात किया था या रिपेयर करके दिखाया था कि कुछ सेकंड के अंदर इतना ज़्यादा हीट हो जा रहा था पावर सप्लाई सेक्शन में, मतलब ऊपर से लगता है कि धुआं या धुआं जैसा निकल रहा था। उस सिचुएशन में हम लोग पी डब्ल्यू एम आई सी, ये कॉयल फिल्टर और एक कैपेसिटर को चेंज करने के बाद वो बिल्कुल एकदम 100% रिपेयर हो जाती है। अभी फिलहाल के लिए मैं इस टीवी का खोलता हूँ, इसका बैकलाइट को चेक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर बैकलाइट ख़राब है तो हम बैकलाइट को चेंज कर देंगे। अगर बैकलाइट सही निकला तो हम इसके अंदर जो पी डब्ल्यू एम आई सी है वो हम चेंज करेंगे। और पी डब्ल्यू एम आई सी आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे। यदि आपका रिपेयरिंग का दुकान है, दुकान के आप रिपेयरिंग का काम करते हो तो पी डब्ल्यू एम आई सी हमारे वेबसाइट से ले सकते हो, बहुत ही सस्ते में आपको मिलेंगे। किसी दूसरे जगह पर किसी दूसरे वेबसाइट पर आपको नहीं मिलेंगे, हमारे पास सारे के सारे प्रोडक्ट मौजूद होते हैं। तो पहले मैं इसका बैकलाइट को खोलने के लिए तो हमें इसका पैनल को खोलना पड़ेगा और पैनल को खोलने के लिए हमें इसका जो ये प्रोटेक्शन कवर दिया है इसको खोल के सीधा सीधा आपको बैकलाइट चेक करके दिखाता हूँ। এটা উপরে থাকবে তলটা। यहाँ पे देख सकते हो कि इस टीवी के अंदर जो बैकलाइट है ना, इस बैकलाइट को किसी ने पहले से ही चेंज किया है और इसके अंदर नया वाला बैकलाइट स्ट्रिप को लगाया है। तो मुझे लगता है कि ये जो बैकलाइट स्टिक लगा हुआ है ना, इसके अंदर थोड़ा सा सीक्वेंस के अंदर गलत हो चुकी है। तो मैं आपको सबसे पहले इसको मैं टेस्ट करके दिखा देता हूँ हमारा जो बैकलाइट टेस्टर है उस बैकलाइट टेस्टर के ज़रिए। तो यहाँ पे घुमा लेता हूँ। घुमाने के बाद आपको यहाँ पे कनेक्टर दिया हुआ है, पॉजिटिव पे पॉजिटिव और नेगेटिव पे नेगेटिव रखता हूँ। और आप देखिए ये सारे स्टिक या सारे जो एलईडी बल्ब है ना, ये सीधा सीधा एकदम बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रहा है। और अगर हम बात करें यहाँ पे लोड की, यहाँ पे आपको लोड भी देखने को मिल जाएंगे। 21.7 वोल्टेज लोड ले रहा है इसमें। और ये जो बैकलाइट स्टिक है ना, इसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव लगा हुआ है, तो पॉजिटिव नेगेटिव में रखता हूँ। तो यहाँ पे हमारा 21.7 ले रहा है, ये भी सही है। और उसके बाद और एक वाली है, इसके अंदर भी 21.7 ले रहा है। लेकिन जब मैं इसको तीनों को एक साथ में मेजरमेंट करने जा रहा हूँ, यहाँ पे नेगेटिव और इस साइड पॉजिटिव, और अब देखिए मज़ा, यहाँ पे देखिए सिर्फ दो स्टिक जल रहा है, बीच में एक स्टिक नहीं जल रहा है। देखिए आप, आपको दिखाई दे रहा होगा कि बीच वाला स्टिक नहीं जल रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि जो बीच वाला स्टिक का जो कनेक्शन है ना, ये कनेक्शन सही से नहीं किया हुआ है। इसका पोलैरिटी हम चेंज कर देंगे, जहाँ पे ब्लैक लगा हुआ है उसको निकाल के दूसरे साइड कर देंगे, दूसरे साइड से इधर कर देंगे। एक्चुअली जहाँ पे जो लगा हुआ है ना उसको हम चेंज कर देंगे और फिर देखेंगे कि हमारा सारे जो एलईडी है वो एक साथ जलता है या नहीं। तो यहाँ पे हमने पोलैरिटी चेंज कर लिया हूँ और पोलैरिटी चेंज करने के बाद एक बार मैं इसको चेक कर लेता हूँ कि हमारा सारे जो एलईडी है ना वो चल रहा है कि नहीं। उसके बाद जो है हम क्या करेंगे कि मैं आप लोगों को बताया कि इसके अंदर जो कॉइल है ना उस कॉइल को भी चेंज करेंगे। कॉइल के साथ साथ ये देखिए दोस्तों अभी कितना ब्राइटनेस आपको देखने को मिल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम अभी हमें नहीं देखने को मिलेगा। तो अभी मैं इसको चालू करके रखता हूँ लगभग 15-20 आधा घंटा जितने भी होगा, मैं देखता हूँ कि अभी भी हमारा जो बोर्ड है ना वो बोर्ड बंद हो जाती है कि नहीं। उसके बाद हम अगला प्रोसेस को फॉलो करेंगे। और मुझे लगता है कि इस बैकलाइट के वजह से ही हमारा ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था कि 10 मिनट 20 मिनट 25 मिनट चलने के बाद ये बंद हो जा रहा था। और उसके साथ ही साथ हमारा जो पावर सप्लाई सेक्शन है ना बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा था।
तो हम देखते हैं, इसको चालू करके रखते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसके बारे में जानकारी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि इसका बैकलाइट तो बंद हो चुका है पाँच सात मिनट चलाने के बाद, लेकिन इसका जो मदरबोर्ड है ना, ये मदरबोर्ड अभी भी ऑन कंडीशन में है। तो इसके अंदर ये भी एक प्रॉब्लम है जो कि हमने इसका कनेक्शन चेंज करा भी, फिर भी ये प्रॉब्लम दूर नहीं हो रहा है। इसका मतलब इसका बैकलाइट जो ड्राइविंग सेक्शन है ना, वो ड्राइविंग सेक्शन सही से काम नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इसका बैकलाइट चेंज करने के बाद इसके अंदर जो बैकलाइट लगाया गया है ये ज़्यादा वाट का लगाया गया है ना, इसलिए ये लोड नहीं ले पा रहा है, जिसके कारण इसका जो पावर सप्लाई ज़्यादा हीट होके ये बैकलाइट को बिठा दे रहा है, या बैकलाइट जो सेक्शन है ना वो डीएक्टिवेट हो जा रहा है, एकदम से काम करना बंद कर दे रहा है। तो इसके अंदर यही प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व कैसे करेंगे, चलिए हम थोड़ा सा इसका मदरबोर्ड को भी देख लेता हूँ और हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर हमारा मदरबोर्ड सेक्शन यानी कि जो कंट्रोलिंग सेक्शन है ना, अगर वो भी बंद हो जाता तो हम लोग यहाँ पे जो पी डब्ल्यू एम आई सी है उस P W M I C को चेंज करके इसको ठीक कर लेता। लेकिन इसका जो मदरबोर्ड मेन मदरबोर्ड सेक्शन है ये सही सलामत चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका बैकलाइट सेक्शन में ये प्रॉब्लम है। तो इसके लिए हम लोग ज़्यादा छेड़खानी नहीं करेंगे। और अभी देखिए इसका जो मेन चॉपर ट्रांसफार्मर है बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुका है। तो अब इसको ठीक करने के लिए हमारे पास दूसरा रास्ता है, इसके अंदर हमें एक एक्सटर्नल बैकलाइट ड्राइवर को लगाना पड़ेगा, उसके बाद हमें इसको चलाना पड़ेगा। तो चलिए अब इसके अंदर ये वाली all in one backlight driver को हम लोग इंस्टॉल करके देखता हूँ और ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं, आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये बैकलाइट ड्राइवर को हम इस मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट कर देंगे और अब इसका बैकलाइट का जो पॉइंट है ना, जो पिन है ना, हम इसके साथ जोड़ देंगे, पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ नेगेटिव। कनेक्शन हो चुका है। अब मैं इस टीवी को कर लेता हूँ उल्टा, यानी कि सीधा कर लेता हूँ, ताकि आप लोगों को पता चले कि इसका जो बैकलाइट है ना, वो बैकलाइट हमारा कितना देर तक चल रहा है। अब मैं इसको लाइन में देता हूँ और इसको हम स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ। अब ये डायरेक्ट क्यों चल रहा है, क्योंकि हमने इसके साथ बैकलाइट को डायरेक्ट करके रखा हूँ इसीलिए। तो अभी चलिए मैं करता हूँ इसको, ये कितना देर तक चलता है हम लोग देखता हूँ और उसके बाद जो है ये देखिए दोस्तों, अभी मैंने इसको लगभग आधा घंटा से भी ज़्यादा समय से इसको चालू करके रखा हूँ, अभी तक ये बंद नहीं हुआ है। और अगर हम इसके हीटिंग चेक करें तो हीटिंग भी उतना ज़्यादा नहीं हो रहा है जितना पहले हो रहा था। तो मैंने क्या करा कि इसके अंदर ये वाली गोल्ड 97E backlight driver को लगाया हूँ, क्योंकि इस वाले ड्राइवर को लगाने के बाद इसका जो ब्राइटनेस है ना, ये ब्राइटनेस बहुत ही कम दिखाई दे रहा था, यानी कि बहुत ही सामान्य सा दिखाई दे रहा था। तो उसमें हमें पिक्चर सही से नहीं देखने को मिलेगा, इसलिए हमने ये 97 गोल्ड ही जो कि 40 इंच टीवी के लिए इस्तेमाल की जाती है ये वाली बैकलाइट ड्राइवर, तो उसको हमने इसको कनेक्शन करने के बाद हमारा ब्राइटनेस सही से देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही साथ ये जो पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट चलने के बाद बंद हो जा रहा था, ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। तो अभी मैं इसको पूरा असेंबल कर देता हूँ और असेंबल करने के बाद मैं आप लोगों को इसको लगभग एक घंटा, दो घंटा तक मैं अपने दुकान पर टेस्ट करूँगा, उसके बाद इसको कस्टमर को डिलीवर करूँगा। अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको जल्दी से फटाफट रेडी कर लेता हूँ। टीवी के अंदर पैनल लगाने के बाद सारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। एक बार इसको पीछे का ढक्कन लगाने से पहले टेस्ट कर लेना चाहूँगा कि हमारा ये जो मॉडिफिकेशन का काम है, ये जो हमने बैकलाइट ड्राइवर लगाया हूँ, ये सारा काम कंप्लीट हुआ है कि नहीं, एक बार देख लीजिए फाइनल टेस्टिंग। उसके बाद इसको मैं परमानेंटली फिक्स कर दूंगा। अभी इसके अंदर मैंने देखिए लाइन दिया, अभी स्टैंड बाय मोड में है और अभी इसका बैकलाइट नहीं जला है। जैसे ही मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज करूँगा इसका बैकलाइट जल जाएगा और जो प्रॉब्लम था ना ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएंगे। चलिए स्टैंड बाय से रिलीज नहीं हुआ और एक बार प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए जैसा ही स्टैंड बाय से ये रिलीज हुआ हमारा बैकलाइट जल चुका है, यहाँ पे देख सकते हो। इसका डिस्प्ले भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए बहुत ही मक्खन जैसा डिस्प्ले भी आ चुका है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं इसको पूरा पीछे साइड को लगा के मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। एक दो घंटा तो हम इसको टेस्ट करेंगे और टेस्ट करने के बाद इसको डिलीवर करेंगे। तो मैं इसका जो पीछे का साइड है ना ये सारे कुछ लगा देता हूँ। ये देखिए टीवी बिल्कुल सही हो चुका है, जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम दूर हो चुका है। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं आप लोगों को दो प्रॉब्लम के जो सॉल्यूशन होता है ना वो आपको बताना चाह रहा था। पहला कि अगर आपका मदरबोर्ड बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा है, खास करके जो चॉपर ट्रांसफार्मर है वो वाले ट्रांसफार्मर बहुत ही ज़्यादा हीट हो रही, तो उसके लिए जो है आप दो काम कर सकते हो। अगर चॉपर ट्रांसफार्मर हीट हो जाने के बाद हमारा पूरा मदरबोर्ड बंद हो जा रही है तो आपको पी डब्ल्यू एम आई सी और फिल्टर कॉयल को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ बैकलाइट बंद हो रही है हीट हो जाने के बाद तो आपको बैकलाइट ड्राइवर का अलग से लगाना पड़ेगा। और दूसरा प्रोसेस की आपका बैकलाइट को भी चेक करके देखना पड़ेगा कि आपका बैकलाइट सही है या नहीं। तो ये दो जानकारी मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ही पसंद आया है और ऐसा जानकारी आपको पहली बार मिला होगा किसी यूट्यूब चैनल पर, वो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा अगर आपको पहले से ये जानकारी पता हो तो। और अगर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो या किसी भी चीज़ को लेकर जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए उसे ऑल द बेस्ट.